Hello crypto investor, स्वागत है आपके चैनल Bitcoin Universe में। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ मार्केट के जो कंडीशन है उसके बारे में, उससे रिलेटेड बहुत न्यूज़ आए हैं वो सब के बारे में आज डिस्कस करूँगी। और आप लोग जो बहुत टेंशन हो रहे हैं उसको थोड़ा रिलीफ देने आई हूँ, तो आप बिना टेंशन के इस वीडियो को सुने और लास्ट तक वॉच कीजिएगा ताकि सब चीज़ आपको अच्छे से समझ में आए और आप थोड़ा सा रिलैक्स फील करो। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो जो सबसे पहले न्यूज़ मैं आपको बताना चाह रही हूँ, तो आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि आप लोगों को लग रहा है कि हम लोग बहुत ज़्यादा लॉस में, बहुत बहुत लॉस में हैं, पर ऐसा नहीं कि हम ही लोग, आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर है, जो एक्सचेंज है, वो भी बहुत ज़्यादा लॉस में है। आप यहाँ पे टॉप सेवन क्रिप्टो बिलियनर्स के बारे में मैं अभी बताने वाली हूँ जिन्हों जो कि बहुत लॉस में है। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँगी जो बाइनेंस के सीईओ हैं सी जेड, आप लोगों को पता होगा, देख सकते हो आप, वो 19 नवंबर 2021 को उन्होंने 95.8 बिलियन डॉलर बाय किया था और अभी जो है 13 जून 2022 का इसका जो प्राइस हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हो इन डॉलर 10.2 बिलियन डॉलर। मतलब आप सोच सकते हो कितना बड़ा लॉस है। 95.8 बिलियन से 10.2 बिलियन डॉलर में जाना बहुत बड़ा लॉस है। तो आप सोच सकते हो, इस तरह आप यहाँ पे देख सकते हो सेवन और बड़े-बड़े एक्सचेंजर, बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर हैं वो सब भी ऐसे लॉस में जा रहे हैं। तो हम लोग नहीं, बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी लॉस में जा रहे हैं। तो आप टेंशन नहीं लीजिए, अभी एक टाइम है। आपको सबसे अच्छी बात बताती हूँ, अभी जो है मार्केट बहुत डीप में है, तो अगर आपके पोर्टफोलियो में एक हज़ार रुपया भी है तो आप उसका टेन परसेंट मतलब सौ रुपया भी आप क्या करो उसको इन्वेस्ट कर दो, आप बिटकॉइन बाय करके रख लो। तो ये क्या होगा, कुछ आने वाले समय में ये आपको अच्छा खासा आपका पोर्टफोलियो को मेंटेन कर देगा, जो अभी आप लॉस में है वो बराबर हो जाएगा। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो अभी बहुत अच्छा मौका है, इन्वेस्ट करें और टेंशन फ्री रहे, थोड़ा सा भी इन्वेस्ट करें जो कि आपके पोर्टफोलियो को बहुत अच्छा मेंटेन कर देगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि एक पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आया है, जो कि गवर्नमेंट ने क्या किया, यहाँ पे रेगुलेशंस ला दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो S C E investigating insider trading on the crypto exchange, मतलब क्या कर दिया यहाँ, एस ई सी का मतलब क्या है, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन। मतलब क्या है, यहाँ पे इन लोगों ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दिया है। इन्वेस्टिगेशन मतलब क्या, इन लोगों ने अब वो पूरा चीज़ देखने लगे कि ये जो क्रिप्टो है उसके अंदर क्या होता है, कहाँ लोग क्या डाटा छुपा के रखते हैं। तो ये पूरे तरह से इसको देखा जा रहा है, पूरा इंटरनल चेक किया जा रहा है कि कोई स्कैम कैसे हो जाता है, कहाँ डाटा लीक होता है, कहाँ पे ये छुपा के रखते हैं। तो इस तरह से पूरा जो है उसको देख रहे हैं अच्छे से कि कुछ भी उनसे छुपे ना, ताकि ये रेगुलेशन को फिट कर सके, रेगुलेशन को तुरंत ला सके। तो ये बहुत पॉजिटिव न्यूज है कि ये जो है इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गया है Crypto Exchange पे। तो ये अगर पूरे अच्छे से इन्वेस्टिगेट हो जाता है तो ये अपनी जो रेगुलेशन को है वो फिट कर देने में बहुत अच्छा होगा, जो कि हम लोगों के लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है।
तो यही सब न्यूज़ है, तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। जो गवर्नमेंट है वो भी रेगुलेशन लाने में लगी हुई है, रोज़ कुछ ना कुछ न्यूज़ आता जा रहा है। और अभी आप देख रहे हो हम लोग नहीं, बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी लॉस में हैं, तो आप टेंशन नहीं लीजिए, आप थोड़ा बाय कीजिए, अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। तो आपको ये सब अपडेट कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और यार अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो सब्सक्राइब तो कर ही लेना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, ताकि कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाती हूँ कि आप लोग बहुत टेंशन में हो जाते हो, तो आप लोग टेंशन फ्री हो जाओगे इसके लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।